क्या होता है कि इससे पहले का जो दौर है, जो मैंने समय बिताया, स्टार्टिंग में जब मैंने शुरू किया था, कॉलेज में पढ़ाता था, कॉलेज में पढ़ाने के बाद एक अच्छे कॉलेज में पढ़ाता था, खुद का मैंने क्लास भी स्टार्ट किया। लेकिन मैंने दो महीने तक, टू मंथ्स तक मैं आपको बताता हूँ कि मैं सिर्फ आता था सुबह और शाम को लॉक करके जाता था और कुछ भी नहीं करता था। एक भी स्टूडेंट नहीं आता था मेरे पास। जब मैंने न्यू इंस्टी अपना क्लास शुरू किया था तो बहुत, मैंने जब कॉलेज की नौकरी छोड़ी थी उस समय भी घर वालों ने बहुत ये बोला था कि क्यों जॉब छोड़ी, क्यों जॉब छोड़ी, अगर अब क्लास नहीं चला तो क्या होगा। लेकिन मुझे कॉन्फिडेंस था, नहीं मैं एक मेहनत भी करूँगा, अच्छा पढ़ाऊँगा, क्वालिटी टीचिंग दूंगा और मुझे मालूम है और सच बात है अगर आप मेहनत कंटिन्यूस करते रहोगे। उसके बाद दो महीने तक मैं सिर्फ आता था और लाइट चालू करता था और बंद करता था और चला जाता था, ऐसा समय मैंने बिताया था। लेकिन उसके बाद फिर मैंने जब धीरे धीरे क्या हो गया कि वो मई का महीना था, अप्रैल मई जून में मैंने शुरू किया था। लेकिन जून में जब कॉलेजेस शुरू हुए तो मेरे ही स्टूडेंट्स टॉपर्स आए कॉलेज के, जिन्हें मैंने पढ़ाया था, कॉलेज में पढ़ाया था, उन्होंने ही फिर बोला कि हम सेकेंड ईयर में सर आप ही के पास सीखना चाहते हैं। और जो थर्ड ईयर वाले थे वो पास आउट हो गए थे, महाराष्ट्र में थर्ड आई थी वो मेरी स्टूडेंट उस समय सीईटी में। तो वहाँ से फिर एक शुरुआत हुई और फिर मैंने धीरे धीरे करके दो बच्चों को पढ़ाया, कुर्सियाँ लाई, फिर खुद से ही मुझे बोर्ड खरीदने जाना पड़ा, फिर पेन लाया, टेबल लाया, सब कुछ धीरे धीरे लाया और चीज़ें मैंने शुरू की। और शुरू करने के बाद समय लगा छः महीने आठ महीने में मैंने धीरे धीरे क्राउड इकट्ठा किया, फिर जगह बदली बहुत सारे। एक बार तो मुझे याद है स्टार्टिंग में दो महीने में एक बार ऐसा हुआ था कि बैनर को देख के बाहर, जो मेरे क्लास के बाहर मैंने बैनर लगाया था और एक छोटी सी जगह थी जिसमें एक रूम था जिसमें मैं टेबल लगा के बैठा था और साइड में एक लकड़ी का पार्टीशन कराया था और वहाँ पे एक जस्ट बोर्ड था, वहाँ पे पाँच छः कुर्सियाँ थी, बस इतनी ही थी। और मैं सोचता, और टीवी घर से लेके गया था कि उसके ऊपर जो मैं प्रोग्राम टाइप करूँगा बच्चों को देखने के लिए टीवी होनी चाहिए, उस पर दिखाऊंगा। तो एक स्टूडेंट उसके मम्मी के साथ, उसकी मम्मी, वो एक छोटा बच्चा था, उसकी मम्मी आई और उस उन्होंने क्लास को भी देखा मेरे, और देखने के बाद फिर उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं आया जगह। लेकिन मैंने उन्हें ये बोला कि आप पहली बार आए हो मेरे क्लास में, मैंने नया शुरू किया है, आप आपके बच्चे को एक बार भेज के देखो, अगर उसे पसंद नहीं आया तो फिर कोई बात नहीं, चला चला जाएगा। अब मैं फ़ीस ही नहीं लेने वाला। मैंने तो तीन चार साल तक जब तक पढ़ाया कभी किसी भी बच्चे से पहले फ़ीस नहीं ली। मैंने बोला आप पहले सीखो, पसंद आए तो ही फ़ीस दो। मैंने उनको भी वही बोला था और शुरुआत वहाँ से ही की, कम फीस पे। मैं सिर्फ चाहता था कि एक अच्छी चीज़ दे पाऊँ और अच्छे ऑफर्स भी थे मुझे बड़े बड़े कंपनीज़ के, लेकिन नहीं, मुझे सिर्फ पढ़ाने में इंटरेस्ट था। मैंने खुद का शुरू किया। मैं चाहता था कॉलेज में और पढ़ाता, लेकिन वहाँ पे नहीं पढ़ाने को मिल रहा था जैसा मैं पढ़ाना चाहता था, इसके लिए मुझे कॉलेज छोड़ना पड़ा।
टाइम नहीं दे पाता था बच्चों को, बहुत कम समय होता था, उसी में इंटरनल एग्जाम एक्सटर्नल बहुत कुछ। तो मैंने ऐसा समय बिता के जब मैं यहाँ पे आया, धीरे धीरे आज नासिक में मैंने अपने इंस्टीट्यूट को टॉप पे लाया है। बहुत मेहनत, बहुत अच्छे से पढ़ा रहा हूँ। हाँ, प्रॉब्लम एक क्या होती है पता है, मेरा जो वीडियो है उसमें कंटेंट तो बहुत अच्छा मिल जाएगा आपको, लेकिन ना कमेंट करना बहुत ज़रूरी होता है। आप कुछ भी, जो भी आपका मन करे आप कमेंट दे दो और कुछ भी लिख दो, आपको जो सही लगे अपने हिसाब से कमेंट दे सकते हो। उससे फ़ायदा क्या होता है पता है, जितना भी किसी वीडियो को एक ऑडियंस रिटेंशन मिलता है, मतलब एक वीडियो को कितनी देर तक देखा जा रहा है, उसके साथ साथ उसमें कमेंट क्या की जा रही, कमेंट किया जा रहा है, दो चीज़ें। ऊपर से आप शेयर का भी कहीं कहीं ऑप्शन होता है। देखो आप जब किसी वीडियो को देखते हो शेयर, इस पे भी अगर आप क्लिक कर देते हो तो एक, एक पर्सन जिसका एक व्यू मिल रहा है, अगर वो तीन तीन चीज़ें अगर वो करेगा तो फिर इजीली वो वायरल हो जाता है ये वीडियो। और एक बार एक वीडियो वायरल हुआ तो अपने आप व्यूज़ बढ़ जाएंगे, और व्यूज़ बढ़ गए तो बाकी की प्लेलिस्ट भी अच्छे से कवर हो जाएंगी। तो इसके लिए आप इस चीज़ का भी ध्यान रखो, आप हर वीडियो में कुछ ना कुछ कमेंट दे दिया करो, कुछ भी आपको जो मन करे। इससे क्या होता है कि वीडियोज़ को भी।